प्यारी बच्चों जब तक आप चाप्टर का नाम और राइटर नहीं जानेंगे तब तक आपके नमर अच्छे आई नहीं सकते हैं तो क्लास 10 में आपके जो अब्जेक्टिफ को सण होगा उसमें आपके राइटर और आपके स्टोरी से जरूर कुशन आएंगे जरूर आएंगे कोशन राइटर और पॉयम से पाइट से हैं तो चलिए जट पर हम देख लेते हैं आपके बुक में जितने भी स्टोरी है उसके और जितने भी पोएम्स है उसके पोएट तो चलिया पहला देखते हैं a letter to God A letter to God G.L.F. Winters ने लिखा है लिटर to God G.L.F. Winters ने लिखा है नेक्स्ट है नेलसन मंडेला लॉंग वाग टू फ्रीडम देखो यह एक आटो गाइब आटो बाइब ग्राफ यह है नेलसन मंडिला का है ना चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉस्टन है देखो टू स्टोरी में दो स्टोरी है ब्लाइक अरो प्लैन इसके राइटर है समझ गया चलिए जट पड़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिजए बच्चों बहुत ही इंपोर्टेट यह कॉस्टन है नेक्स्ट है फॉम दे डैरी ऑफ अन्य फ्रेंक तो इसके राइटर है अन्य फ्रेंक ठीक है इन दोनों के राइटर है इसमें तीन स्टोरी है इसका राइटर है अरुप कुमारदत्ता कुर्ग कुर्ग के राइटर है आगे बढ़ते है मेजबिल डाइटर मेजबिल डाइटर के राइटर है गैबिल मेक्श्वेल चलिए नेक्स्ट है मेडम राइट्स दबस वल्ली कानन मेडम राइट्स दबस के जो स्टोरी डाइटर है राइटर है वल्ली कानन नेक्स्ट है सर्मन एट बनारस बेटी रैंसाव बेटी रैंसाव इसके राइटर है तो बहुत ही इंपोर्टेंट यहाँ पर डिसक्स करना है हम लोग कोश्चन को दा प्रोपोजल एंटोन चिकोव यह दा प्रोपोजल के राइटर है नेक्स्ट देखिए फूर्ट्प्रिंट्स विदाउट फिट इस बुक से जो है पहला चप्टर अ ट्रियंफ अप सर्जरी जैंप्स अलफरेट वेट नेक्स्ट है दे थीप स्टोरी रस्किन बांड बहुत ही इंपोर्टेंट यह सिफ जान लेंगे एक दुबर देख लेंगे तो आपके नमर अच्छे आ जाएगे दे मिडनाइट विजिटर रोबर्ट आर्थर रोबर्ट आर्थर दे मिडनाइट विजिटर के राइटर है नेक्स्ट है अकोशन अप ट्रस्ट होरीस डैन्वे बहुत ही इंपोर्टेंट चैप्टर है फुट्प्रिंस विदाट फीट हर्बर्ट जॉर्ज वेल्स राइटर है इसके नेक्स्ट है दा मेकिंग अफे साइंटिस्ट रोबर्ट डवलू पीटर्शन आप दो बार देखेंगे तीन बार देखेंगे तो आपको याद हो जाएंगे देखेंगे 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 दे क्लेर बाइको उनका नाम है नेक्स्ट अब देखिये पोएम को देख लेते हैं डस्ट अप स्नो रोबर्ट फ्रोस्ट फाइर अन आइस रोबर्ट फ्रोस्ट चलिये ए टाइगर इन देजू लेसली नॉरिस हाव तो तेल वाइल्ड अनिमल्स केरोलीन वील्स देखلا रकेंगे बहुत इंप्रें्ट इसमेसर जरूर आएज़ आएजे बॉलपॉयम जौन बेरिमन इमांडा बाइन चलीज अनिमल्स वल्ट वाइट मेंट एनिमल्स जो है वो वो बाइट मेंन लिल्क ही है सारे points को भी हम दो देख ले हैं the trees and adren ridge trees को किस ने लिखा adren ridge fog Carl Sandberg fog जो पोएम एक छोटी सी पोएम है उसको लिखा है Carl Sandberg ने next है the tale of custard dragon यहाँ पे Ogden Nash Ogden Nash ने लिखा है the tale of custard dragon and then next है for Anik Gregory यहाँ पे W.E.E.T.S. ने लिखा है Anik Gregory को तो इसमें हम लोगों ने डिसकस किया जितने भी आपके story थे उसके writer को और जितने भी poems थे उसके points को तो दिखा जा रहा है कि आपके exam में इनसे सवाल रहता ही रहता है कम सम 4-5 सवाल रहेंगे तो अब जरूर से जरूर इसे याद कर लेंगे चैनल को like और subscribe करिए अपने दोस्तों को share करिए अपके अंग्रेजी के सभी वीडियो इस चैनल पे मौजूद हैं आप आईए अपने दोस्तों को share करिए खुद देखिए पैदा उठाईए सभी subjects का झांक्स वर्ट रूर अच्ट वाच वर्ट वाच वर्ट वीडियो